नमस्कार, स्वागत है आपका एंडी टीवी एलेक्शन कानिवल में दिल्ली शनिवार को वोट करने जा रही है दिल्ली वो शहर जिसने बादशाह देखे, शेहनशा देखे, शायर देखे, बदलती हुई सियासत देखी, आजादी की लडाई देखी है और साथ-साथ आजाद हिंदुस्तान में तिरंगे को लाल कले पर फैराते हुए भी देखा है इस शहर ने बहुत सारी बादशाहत, बहुत सारी सियासत को बदलते हुए देखा है इस शहर के बारे में एक दोर में कभी गोरक पांडे ने कहा था गालिबो मीर की दिल्ली हमने देखी हमारा शहर अपना शहर लोहे का है फूलों से कटता जाए है तो फूलों से कटते जाने की नाजुक मिजाजी रखने वाले इस फौलादी शहर दिल्ली में एंडी टीवी का इलेक्शन कानिवल लोट आया है तमाम हिंदुस्तान की हवाओं की खुश्बू लिये हुए दिशाओं को भापता हुआ आज आपके शहर दिल्ली में है क्योंकि हमारे यहां लोकतंत्र जो है वो सिर्फ वोट डालने और सरकार चुनने की प्रक्रिया नहीं है वो पूरा एक जशन है जो जनता को यकीन दिलाता है कि असली बादशाहत तो उसी की है तो एक बार फिर से स्वागत है आपका इलेक्शन कानेवाल में यो मेरे साथ है मेरे साथ ही अनन्द पट क्या खुबसूरत शब्दों में आपने दिल्ली को पिरोया है नगमार मुझे लगता है कि दिल्ली का जो निचोड है नगमार ने इपने शब्दों में कहा दिया है दिल्ली के बारे में कुछ बाते मैं भी कहना चाहता हूं दिल्ली को मैं केवल एक शहर नहीं मानता हूं भार कि दिल में क्या है और जहां तक हमारे एलेक्शन कार्लिमिर की बात है तो आपको बताएं कि 11000 से 11000 किलोमिटर से ज्यादा का सफर इसने तै किया है पचास से ज्यादा शहरों में हम घुमें है और कोशिश यह है कि हवा हवाई बाते ना हो जमीन पर रहे कर जनता की नबस को पकड़ें और उसका क्या मिजाज है क्या उसका सोचना है क्या उसके मुद्दे है क्या वो सोच रहा है कि इसको वोट करेगा इसका एक अंदाजा आपको हम देख सके और यही हमारी कोशिश है कोशिश में कितने कामयाब है यह आप टै लेकिन आज हम दिल्ली में मौजूद हैं और कोशिश यह है कि दिल्ली का जो आबो हुआ है सियासी उसके बारे में विस्तार से आपको बता सके नगमा दिल्कुल सबसे पहले election carnival का जो anthem है एक तरह से वो जो इसकी रग में बसा हुआ है अब तक जो ये शहर शहर घुमा पचास शहरों में गया हिंदुस्तान की अलग-अलग राजियों में गया ये election carnival इस धुन पर सजाने के लिए हमारे साथ कुछ कलाकार यहां मौजूद हैं सबसे पहले आप की शुरुआत करते हैं आज की इन कलाकारों के साथ जोलत माशारेली पगबग पे है मेला अरपत्याशी निकला है लेके अपनी एक सवारी संद्स्यूज न होना आव है आव है देखो राह न खोना आव स्था चुनाव है नहीं भटको तो एल्ली टीवी को लोना रंग रंगीले बंदे हैं रंग रंगीले जन्ने हैं ये लोक दंद्रगा उत्सव है लोक दंद्स न हमन्द्स न है अथारा का भी वोटर है असी का भी है बाबा चोरा हो और नुकड़ पे है सबके अपने ही फंडे चर्चावारी है आव है बहस्जारी है आव है ने सथी ख़बर दिखाने के लिए हमने जम्मेदारी है आव हो खासो या बुद्धी जी भी जुनाव मतलब है एंडी टीवी लागना लपेटना चिलाची की जुनाव मतलब है शहर शहर हम गए डिकल लिए इलेक्षन कार्निवल यहां अफनी तू बात रख लोक तंत्र को कर प्रवत सुन गोटर अब जाग जरा पोलिंग भूत भाग जरा फ्यूचर तेरा हाथ में तेरे ये मौकाना चाए निकल कर वोट कर जरा सोच कर जरा सोच कर तू वोट कर बस वोट कर पस वोट कर अली महल्य गाउं शहर में हो गई है तैयारी मद दाता अब खेलेगा अपनी उली से पारी आमो हासु हो या बती जिवी चुनाव मतलब है, NBTV बोलत माशारेली, पगबगे हमेला, अर्टकाशी निकलाहेली के अबनी एक सवारी लागना लपेखना, चिलाची कि चुनाव मतलब है, NBTV चुनाव मतलब है, NBTV बहुत बहुत शुक्रिया आपका, इतनी खुबसूरत तरीके से आपने इस गाने को पेश किया है और आप सबसे अपील है, जो इस गीत में था कि आप निकलें, वोट डालें, आपका फ्यूचर जो है, वो आपके हातों में है तो इससे आप बिलकुल मत चूकिए, और आम हो खास हो या हो बुद्धी जीवी, चुनाव मतलब NBTV और इस चुनाओ का मतलब तभी है, जब आप अपने मतादिकार कास्माल करें, गजब से चुनाओ शुरू होुआ है, ये चुनाओ यातरा शुरू ही है, NBTV हमेशा आगी अपील करता आया है कि अपने मत्यादकार का समाल आप जरूर करें और हम बात कर रहे हैं दिल्ली के पूरवी दिल्ली लोकसभाद सीट पर इससे में हम मौझूद है जहां पर पूरी दिल्ली का एक जाइज़ा लेने के हम कोशिश करेंगे क्यों नक्मा बिल्कुल और हम हमारे साथ लोगों का एक हिस्सा मौझूद है जिनसे हम यह जानने की कोशिश करेंगे कि दिल्ली के चुनाव में इस दफ़ा दिल्ली का मूट जो है वो क्या है या मुद्द क्या है लोगों के इर्किन बातों पर दिल्ली के लोग बोट डालने की सोच रहे हैं ये भी कहा पहँ सब्सक्राइब सरकाइब और पिछले कई सालों में यही नजर भी आया है तो हम मौझूद है पर इलेक्षिन कारनिवल में और मन्च जो है वो सच चुका है हमारे साथ खास मैमान भी है दिल्ली का चुनाब सरे है दिल्ली वोटडालने जाल रही है शॉनिवार को और आप जानते हैं कि पिछले दो बार से यहां पर दिल्ली में बीजेपी ने ही तमाम सीटे जीती है जो साथ सीटे यहां पर दिल्ली में हैं उस पर बीजेपी का कब्जा रहा है और केंदर में भी सरकार रही है तो क्या इस दफ़ा कोई अलग सोच है दिल्ली के मन में या क् अमाम बातों पर बुद्धों पर चर्चा करने के लिए यहाँ पर आज हम हैं हमारे साथ दो खास महमान हैं अनांत आप महमानों को भूला इसके जानने की कोशिश करेंगे कि उनका कहना क्या है दिल्ली की आबो हुआ क्या कहते हैं सर प्लीज बैटिये इसके अलावा कॉंग् बहुत स्वागत है तालियों के साथ निर्ज जी का भी स्वागत कीजिए कॉंग्रिस के तमाम प्रत्याशी पूरा जोर लगाये हुएं इस चुनाओं में आपको बता दे कि कॉंग्रिस आम आदली पार्टी के साथ गड़बंदन में इस बार चुनाओं मैदान में उतरी है तो कॉंग्रिस लगाता ने दावा कर रही है कि दिल्ली इस बार बाजी पलटने जा रही है सवाल जवाब का सिलसला शुरू करेंगे सबसे पहले विजे जौली जी का मैं यहाँ पर रुख करना चाहूँआ और वही सवाल मेरा नीरच जी से भी होगा महौल क्या है देखे महौल जो 2019 में था वो 2024 में भी वही महौल है 2019 के अंदर भारत जन्ता पार्टी ने 7 में से 7 सीटे 57 प्रतिशत मत लेकर दिल्ली में जीती थी और मोदी जी देश के प्रधान मंतरी दूसरी बार बने थे और तब कॉंग्रस पार्टी को 22 प्रतिशत और 7 में से 0 और आम आदमी पार्टी को 18 प्रतिशत वोट शेर के साथ 0 बटा 0 सीटे दिल्ली में लोकसभा के चुरावों में हासल हुई थी निरत जी आपने बिहार और यूपी की बात की कि हवा वहां चल रही है लेकिन क्या वाकई वहां पर वही हवा है या हवा कुछ बदली है क्योंकि आपने जो कहा लेकिन या वेक इन वैसे ही कॉंग्रेस ये कह रही है कि मूट तो बदल चुका है बहुत सारी जगों पर आप किस बूते ये दावा करते हैं? दिल्ली की जनता के बारे में ये नहीं सोचा कि चुनी हुई सरकार का रोल अब किस तरीके से चलेगा? उसके अलावा नगमा जी, दिल्ली के अंदर जब कोविट के काल में यहां ऑक्सिजन की कमी हो रही थी, ये छे के छे जो NPA थे, ये तो अपने घरों में थे, आपको सडक वहां ऑक्सिजन दे रहे तो इस बदली हुई हवा में अगर आप इतने कॉन्फेडेंट हैं तो आपको गठमंदन की जरूत क्यों पड़ते हैं, आप चार सीट नहीं, तीन सीट, एक सीट कम पर लड़ रहे हैं, एक सीट आमादी पार्टी आपसे जादा है, देखिए, क्य उनको एपरिंटेंशिप के माध्यम से एक लाग रुपे सालाना देने के लिए, जब हमारा कॉस बड़ा है, तो उसके लिए हम लोगों ने एक साथ आने का फैसला किया, और दिल्ली की जंता ने बहुत उत्सा के साथ हमारा स्वागत किया है, आप से जानो, पंजाब में पिछला चुनाव हुआ, कॉंग्रेस ने आम आदमी को आइना दिखाया, कि आपका आप कॉंशेंस, कॉंग्रेस आपको बताती रहेगी, कि आपको सरकार कैसे चलानी है, एक प्रतिक्रा विजजी से लिए, देखिए मैं ये बताना चाहता हूँ, अपने कॉंग्रेस के मित् चुनाव लडने की बात करनी है, और देश के अंदर एक नया साशन और सत्ता देने की बात कर रहे है, मैं आप सबसे पूछना चाहता हूँ, क्या राहुल गांदी इंडिया गठ बंदन के परधान मंतरी पत के उमीदवार है, या हिंदुस्तान के दुबारा से परधान मंत दिल्ली में क्या जरूरत पड़ी थी आप लोगों को कैंडिडेट्स बदलने की? वही पार्टी के साथ, जिनके साथ ये लड़ते रहे, आज भारत जनता पार्टी को बाहर करने के लिए इनको लगा, अगर हमने हाथ मिला लिया, हाथ मिला भी लोगे, पिछले चुनावों के आकड़े बताते हैं, 22 प्रतिशत पे कॉंग्रस और 18 प्रतिशत के उपर आम आ गुछ मने हो रहा था, कभी नितीश कुमार के साथ है, कभी नितीश कुमार आपके खिलाफ है, तो ये तो पॉलितिक्स है, नितीश Alrighty, pourquoi है नीतीश जी हमारे पास आए अधा हाँ, बात यह है कि स्यासित में औँगली उठाना ही गलत है, सबके तरफ एकना एक आई थिस जो ह जनता की प्रतिक्रिया पूछिए जानना बहुत जरूरी मैं तोड़ा पीछे रूख करना चाहूंगा जो पीछे लोग बैटे हुए है आप क्या सोचते हैं दिली में क्या मुद्ध है में जनता की मुद्ध क्या है बेरोजगारी इसके अलावा और क्या सिक्षा भी नहीं है देश की राज़ानी में शिक्षा नहीं है नहीं सिक्षा भी नहीं है आप क्या सोचती है मैं आपके लिए मुद्ध क्या है में ले तो जो अच्छा काम करता है वो आएगा जो बुरा काम करता है वो जाएगा तो देखे ये तो ये तो जनता के ऊपर है आप जब वोट डाल में वो बात कर रहे हैं तो ये जिम्मेदारी किसकी बनती है मतलब उनको ऐसा लगता है कि यहां पर बेरोजगारी एक मुद्दा है और यह दिल्ली है देश की राजधानी जॉली साब 62 साल तक भारत के अंदर एक छट्र राज करने वाली कॉंग्रेस पार्टी रही और 10 साल जुम्मा जुम्मा भारत जुम्मा पार्टी और मोदी साब को काम करने का मौका मिला है इसका एक उधारन दे रही है कि आज भी अगर दिल्ली के स्कूलों के अंदर जाओ जिस प्रकार की सुवधाएं स्कूल के अंदर होनी चाहिए वो आज भी लाकिन पर क्या बेरोजगारी मुद्दा है यहां पे आपने कहा 10 साल कम वक्त है जुमा जुमा तो 10 साल में लेकिन पार्टी या मोदी जी ये कहते हैं कि हमने बहुत रोजगार दिये हैं आवजूद इसके क्या बेरोजगारी मुद्दा आप मानते हैं कि है मुद्दा? देखिए भारत के अंदर पिछले 10 साल के अंदर परदान मंत्री स्वर रोजगार योजना में साड़े चार लाक नौजवानों को लड़कियों और लड़कों को रोजगार के सादन उपला रहे हैं नीरा जी मुस्कुरा रहे हैं मैं इसलिए मुस्कुरा रहा हूँ कि यह कंपेरिजन बहिमानी है आप कंपेर करिए 1991 से लेके 2024 को पोस्ट लिब्रलाइजेशन भारत में जिसमें आज हमारे देश की मीडियन एज 32 साल है आप उन लोगों से बात करिए पिछले 40 साल के इतिहास में सबसे ज़ादा बेरोजगारी कोई रही तो मोदी जी के साशनकाल में आज हर व्यक्ति रोजगार के लिए इन से पूछता है कि मोदी जी मैंने बहुत तमन्ना के साथ 2014 में आपको वोट किया था मुझे लगा था सब बदल देंगे जो आप कह रहे थे लेकिन आज उसके हाथ सिरफ निराशा और हताशा लगी है एंडी टीवी इंडिया पर ये चर्चा जारी है तमाम दिल्ली के इशूस पर और भी इशूस पर बातचीत हो रही है अब हमारे मेहमान भी मौझूद है पब्लिक भी मौझूद है आप बने नहीं हमारे साथ एक चोटे से ब्रेक के बाद लाओ आपने इन से सवाल दागा कि आपके छे जो आपके सिटिंग सांसत थे आपने इनको क्यों बदल दिया अब एक सवाल ये आपकी तरफ से भी आ सकता है आपकी तरफ भी आ सकता है कि चुनाओं से एन पहले आपकी पार्टी के कद्दावर नहीं था आपकी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष रहे आपकी पार्टी के सरकार में कैबिनेट मंत्री रहे उस सारे के सारे पाला बदल के बीजेपी के पास चले गए अगर आप इतने क्लियर विजन के साथ चल रहे हैं और उनके जाने के बाद आज जब इंडिया गटबंदन रैली करता है तो उसमें 5 लाग से ज़ादा लोग आते हैं तो देश की जंता सुनती है और आज दिल्ली की जंता ने ठाना है कि हमने 10 साल पहले जो गलती की थी अब उसको हम बदलने जा रहे हैं देखिए मैं इनको बताना चाहता हूँ ये इंडिया गटबंदन इंडिया एलाइंस की बात करते हैं जो लीडरलेस है मंगाल के अंदर ये अपनी मित्रांगरा ममता जी के साथ चुनाव के अंदर प्रतिपक्षी बन के लड़ रहे हैं पंजाब के अंदर जो इंडिया कोई चाल लड़ वा रहे हैं जिननों जो पार्टी पूरे देश के अंदर बाइस सीटे लेकर लड़े आम आदमी पार्टी वो कहती है हमारा मुख मंत्री भारत का प्रधान मंत्री बनेगा ये क्या दिखाता है कि डिमोक्रसी कुछ जादा ही है कॉंग्रिस में ये तो ये इसके उपर से प्रवादी यहां पर दावेदारी कर सकता है और मैं बताना चाहता हूं जो आईन कुछ भी हो कि आपको हर चीज में डिमोक्रसी लानी है इंडिया अलाइन्स को इन प्रिंसिपल मानते हैं इंडिया अलाइन्स को आत्मसार किया है हम ना तो फासिस्ट है ना अनार्केस्ट है हमें साइन को मनने वाले लोगों में से हैं आपने लाइन बोली आप अनार्केस्ट नहीं है लेकिन आप आदमी पार्टी के जो मुख्यां वो एक जमाने में काते हैं हां मैं राजक हूं देखिए फिर वही बात कि अब तो बहुत साल बीद गए मेजरीवाल ने जिस तरीके का साशन इस दिल्ली को दिया है उसका फैसला अगले विधान सभा चुनाव में होगा पारा है लोकसभा का चुनाव तो कहा जा रहा है कि यह हवा बदलने के इस अनकेत है देखे मैं यह आपको भी बताना चाहता हूं आदमी पार्टी के नेता दिल्ली के अंदर सरल शराब नीती ला रहे थे जहां पहले छे प्रतिशत दिल्ली के शराब के ठेकेदानों को कमिशन दिया जाता था वहां कॉंगरस के साजा पार्टी आम आदमी पार्टी के लीडर बारा प्रतिशत की कमिशन उनको दे रहे थे मै क्या आप क्या आप क्या आप की लीडर्शिप इस प्रकार के भ्रस्टाचारी शराब खोरी करवाने वाले दिल्ली के मुक्खमंत्री अर्विंद केजरीबाल का आज साथ देकर अपने आपको एक्सपोज कर रही है इंडिया गटवंदन के साथी और खासकर कॉंग्रेस के पास ना तो बीजेपी का धोभी घाट है ना वाशिंग मशीन है चार जून को जब नई सरकार बनेगी जो मुकदमा जिस तरीके से चल रहा है वो मुकदमा वैसे ही चलेगा और साथ में जॉली जी वो इलेक्टोरल बॉंड का महा घोटा ला वो कोविट की नकली वैक्सीन और इस तरीके के जितने खेलें उनके उपर भी कारवाई होगी क्या यो आपको कोविट की वैक्सीन लगी क्या वो नकली थी आप बताईए यह तो आप बिल्कुल जॉली जी जूट के पर नहीं होते हैं जॉली जी प्रणान मंतरी की फोटो वेक्सीन के उपर तो आप रिसर्च आ रहे हैं कि कहां पर किसी एफिकसी है इसको हम हलका ना बनाएं क्योंकि लोगों के स्वास से जुड़ाबा मामला है और कोविट वैक वैक्सीन चाहिए वो कोवैक्सीन हो या कोविट शील्ड हो अब उसके पर बहुत सारे रिसर्च आ रहे हैं आम आदमी पार्टी की एक सीनियर महिला लीडर स्वाती मालेवाल लगातार आरोप लगा रही है और कह रही हैं कि वो अकेली हैं उन्हें धंकाया जारा वो लड़ कंप्लेंट नहीं करेंगे जिनोंने कंप्लेंट की उनके बारे में कोई गलत बात नहीं करेगा ये प्रियंका गांधी जी ने पहले दिन कहा उसके बाद उन्होंने क्या कहा कि अब जब FIR हो गई है तो law will take its own course हमने तो इस बात को सबके सामने रखा लेकिन जॉली जी बस य वह प्रजवल रिवना के लिए कहते हैं कि इनके जैसा व्यक्ति जब संसद में पहुचेगा तो संसद को टाकत मिलेगी तो महीला सुरक्षा की बात आप उस पार्टी से कर रहे हैं जिसने देश को महीला सशक्तिकरंट सिखाया पहली महीला प्रद्हान मंत्री पहली महीला पहली महिला स्पीकर हम लोगों ने तो इस देश के अंदर ये भी देखा नगमा जी एक बड़ी बात बोल देता हूँ अब ब्रश्टा चार भी किया अंदर निर्भया हुआ आप हमारा empathetic approach देखिए हमने उस बच्ची को सिंगापूर भेजके इलाज कराया उसकी अगर सेहट ठीक नहीं हो पाई वो वापस लोटी उसके भाई को ये राहूल गांदी ने कभी कहा नहीं था बाद में media reports आई राहूल गांदी ने उसके भाई को पढ़ाया उसको pilot बनाया और आज उस परिवार को सक्षम किया तो हम तो उस empathy के साथ चलते हैं हम प्रजवल रिवन्ना के स सब्सक्राइब में कहा कि कंप्लेनेंट को क्रिमिलनाइज करना एक विल्कुल गलत है जंता के बाद जा रहे हैं जंता के बाद जाहिए जंता के लिए कुछ लोग कड़ें मैं कॉंग्रेस पार्टी से यह पूछना चाहूंगी आप कहते हैं कि आपका बैच जाएं प्लिए की कैसा विजन है जो संदेश खाली की ओर टो के लिए खड़ा नहीं होता जो दिली की ओर्तों के खड़ा नहीं होता और जो यह कहता है कि हम ढदाए पर यह अरक्षन नेxt・・・ दर्म के नाम पर आरक्षन की नीव जो रखी गई, वो इनके जो आज साथी है करनाटक में, HD देवे गोडा साथ, वो जब प्रधान मंत्री हुए, तो करनाटक में पहली बार धर्म के नाम पर आरक्षन हुआ, और उसको इनकी सरकार खीचती रही, हम लोगों ने तो हमेशा कह कि आरक्षन जो है, वो सबसे जरूरी है, और फिर मॉडस ओपरेंडी समझे बीजेपी, आज जो आपको सरकारी नौकरी नहीं मिलती, वो इसलिए नहीं मिलती, कि सरकारी नौकरी में आरक्षन देना पड़ेगा, यह जो हर चीज़ को प्राइवेट करना चाहते हैं, वो हातों में ही सबसे बड़ी ताकत है वोट की, और असली बात्षा जो है, वो जनता है, बहुत बहुत धन्यवाद आप सब का, इसी अपील के साथ की वोट जरूर कीजिएगा, शनिवार को अपने बताजिकर का इसमाल कीजिएगा,